Hello friends, welcome to government job genuine notification YouTube channel. Friends, administrative officer recruitment notification out हुआ है ऑल इंडिया से। इसमें कैंडिडेट एलिजिबल रहेंगे, male and female both candidate apply कर सकेंगे। आप किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो। परमानेंट जॉब है, सैलरी भी यहाँ पर बहुत अच्छी है, पचहत्तर हज़ार पर मंथ सैलरी रहेगी, चौवन सौ ग्रेड पे रहेगा। आप इसकी ऑफिशियल साइट से इसका नोटिफिकेशन चेक कर सकते हैं या फिर लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करूंगी, वहाँ से भी आप इसका नोटिफिकेशन चेक कर सकते हैं। एप्लीकेशन Last date क्या है हम नोटिफिकेशन में क्लियर करेंगे एंड जो बेसिक पॉइंट्स रहेंगे सारे हम नोटिफिकेशन में क्लियर करेंगे। अप्लाई करने से पहले आप भी एक बार फुली नोटिफिकेशन को केयरफुली रीड कीजिएगा, then आप इसमें अप्लाई कीजिएगा। चलिए नोटिफिकेशन देखते हैं। सो, ये आप नोटिफिकेशन देख रहे हैं, कृषि वैज्ञानिक चयन मंडल यानी agricultural scientist recruitment board, agricultural scientist recruitment board की तरफ से रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन है। उन्नीस जुलाई को ये पब्लिश किया गया था एंड यहाँ पर जो भर्ती की जा रही है पोस्ट मैंने आपको बता दी है। और यहाँ पर आप देख रहे हैं चौवन सौ ग्रेड पे रहेगा, पंद्रह हज़ार छः सौ से उनतालीस हज़ार सौ प्लस चौवन सौ ग्रेड पे, सेवेंथ पे सीपीसी पे से आपका रहेगा यहाँ पर सैलरी। सो सैलरी अच्छी खासी है। इंपॉर्टेंट डेट देख लेते हैं। तो सबमिट करने की ऑनलाइन एप्लीकेशन की स्टार्टिंग डेट थी तेईस जुलाई एंड Last date है तेईस अगस्त। अभी भी आपके पास काफ़ी टाइम है, अगर आपने अब तक अप्लाई नहीं किया है तो तेईस अगस्त तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। पेमेंट की भी Last date तेईस अगस्त है एंड इसका जो टी एफ फर्स्ट एग्जाम रहेगा वो दस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को रहेगा, दस दस दो हज़ार इक्कीस। सेकेंड के लिए अभी कोई डेट डिक्लेयर नहीं हुई है। ओके, एंड यहाँ पर वैकेंसीज देखेंगे तो A O and F and A O administrative officers and यहाँ पर दी, दिया गया है, एक minute, administrative officer and finance and accounts officer की ये वैकेंसी है जिसमें कि 44 एंड 21 65 टोटल वैकेंसीज है, लेकिन परमानेंट पोस्ट है। अगर आप इसके लिए एलिजिबल हैं तो ज़रूर अप्लाई कीजिए। कैटेगरीज वाइज भी आप यहाँ पर देख सकते हैं, कैटेगरी वाइज भी यहाँ पर दी गई है, आप जिस भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में क्वालिफिकेशन देखेंगे तो एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर के लिए एनी ग्रेजुएट कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। किसी भी ग्रेजुएशन से सॉरी किसी भी स्ट्रीम से आपने अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लिया है, आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। फाइनेंस एंड अकाउंट्स के लिए candidate must be a graduate in recognised university and securing not less than fifty five percent, fifty five minimum percent आपका फिफ्टी फाइव होना चाहिए। डिजायरेबल में यहाँ पर रखा गया है कॉमर्स, फाइनेंस या अकाउंटिंग से आपने पोस्ट ग्रेजुएशन किया हो, वो डिजायरेबल में है। वैसे एनी ग्रेजुएट कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट है इक्कीस से तीस साल और ये तेईस अगस्त दो हज़ार इक्कीस के बेस पर देखी जाएगी। रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करेंगे तो आपको रिलैक्सेशन भी मिलेगा। फीस देखेंगे तो अगर आप दोनों ही एक पोस्ट के लिए पहले देखेंगे, एडमिनिस्ट्रेटिव पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं तो जनरल कैंडिडेट, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए पाँच सौ रुपये, एंड जो women S C S T candidate रहेंगे, बेंचमार्क डिसेबिलिटी रहेंगे, उनके लिए है ट्वेंटी रुपीज़। इसके बाद क्योंकि एग्जामिनेशन फ़ीस नहीं है, ओनली रजिस्ट्रेशन फ़ीस देना होगा फीमेल को and S C S T candidate and P P V D को। इसके अलावा finance and accounts officer post के लिए भी सेम है, लेकिन अगर आप दोनों ही पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो दोनों के लिए भी कर सकते हैं। और फिर आपको यहाँ पर एक हज़ार रहेगी जनरल यानी अनरिजर्व्ड ओबीसी एंड ईडब्ल्यूएस के लिए, एंड फोर्टी रहेगी female SC ST and PVT के लिए। ओके, अब नेक्स्ट यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट दिए गए हैं, जैसे कि अप्लाई कैसे करना है, तो ऑफिशियल साइट पर जाकर के आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। एंड एग्जामिनेशन सेंटर हम यहाँ पर चेक कर लेते हैं। सिलेक्शन प्रोसीजर में टियर फर्स्ट टियर सेकंड होगा, जिसके एग्जामिनेशन सेंटर क्या रहेंगे वो हम यहाँ पर देखेंगे। साथ में सिलेबस दिया गया है, वो आप नोटिफिकेशन में क्लियर कर लीजिएगा। ये देखिए centre for tier first examination, तो यहाँ पर सभी स्टेट्स में आप जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हो वहाँ के लिए आप देख लीजिएगा। हम बात करेंगे एमपी एंड छत्तीसगढ़ की, तो छत्तीसगढ़ में रायपुर रहेगा, एमपी में भोपाल एंड इंदौर रहेगा। सेकेंड जो टियर सेकंड का रहेगा वो भी यहाँ पर आप देख सकते हैं कहाँ पर आपका सेंटर पड़ सकता है। सो ये टियर सेकंड के एग्जामिनेशन सेंटर्स दिए गए हैं। ओके Friends, इसमें जो फर्स्ट एग्जाम होगा वो ऑनलाइन होगा, कंप्यूटर बेस्ड होगा, एंड जो सेकंड होगा वो pen and paper descriptive paper होगा। सो यहाँ पर आप डिटेल देख सकते हैं, पूरा सिलेबस यहाँ पर दिया गया है। ये देखिए टू हंड्रेड जो टीयर फर्स्ट रहेगा उसमें two hundred question two hundred marks के रहेंगे, एंड जो टीयर थर्ड सॉरी सेकंड रहेगा उसमें सिक्स हंड्रेड मार्क्स का टोटल रहेगा, सिक्स हंड्रेड क्वेश्चंस रहेंगे। नेगेटिव मार्किंग रहेगी टीयर फर्स्ट में, सो केयरफुली आपको आंसर देना होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you.